हेलो everyone, welcome to our YouTube channel. आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों। आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। जितने भी स्टूडेंट छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल में पढ़ाई करते हैं, जिनका बोर्ड एग्जाम होने वाला है या क्लास 9, 10, 11, 12 में आप अगर पढ़ रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और यह वीडियो आपके एग्जाम के रिगार्डिंग है। तो ये एक प्रतिष्ठित न्यूज़पेपर दैनिक भास्कर में एक न्यूज़ आया हुआ था, एक न्यूज़ ये आर्टिकल है देखो, जो कि आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जो पूरा क्रेडिट जाता है इस न्यूज़ के लिए दैनिक भास्कर को, और हम यहाँ पे आपको दैनिक भास्कर के इस जो है पेपर के माध्यम से आप तक ये नोटिस पहुंचाना चाहते हैं, ये सूचना देना चाहते हैं। तो इस आर्टिकल में क्या दिया हुआ है वो हम देखते हैं इस वीडियो में, और अंत तक जरूर देखिएगा। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो स्कूल कॉलेज के ऑफलाइन एग्जाम फरवरी के बाद होंगे, ये क्लियर कट यहाँ पे देखो हेडिंग दिया हुआ, हेडिंग दिया हुआ है, ठीक है, हेडलाइन यही है यहाँ पे, स्कूल कॉलेज के ऑफलाइन एग्जाम फरवरी के बाद होंगे। तो देखो यहाँ पे बताया गया है कि संक्रमण कम हुआ तो अगले महीने स्कूल खुल सकते हैं। अभी काफ़ी जगह पे स्कूल जो बंद चल रही थी वो संक्रमण कम होते ही वो खुल जाएंगे और आपका एग्जाम फरवरी के बाद होना तय किया गया है। तो जितने भी देखो कॉलेज के बारे में, कॉलेज के रिगार्डिंग ये जो है न्यूज़ दिया गया है, देखो रायपुर से प्रकाशित है। तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय की फरवरी में होने वाली सेमेस्टर परीक्षाएं भले ऑनलाइन मोड में हो रही हो, जो सेमेस्टर परीक्षा है वो ऑनलाइन चल रही है। इसका मतलब आपको ये नहीं सोचना है कि हमारे एग्ज़ाम भी जो है जो ईयरली एग्ज़ाम दिलाते हैं ना, उनका एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन होगा, ऐसा नहीं सोचना है। जो सेमेस्टर परीक्षाएं जो है भले ही ऑनलाइन चल रही है, लेकिन आपकी जो रेगुलर परीक्षाएं होती है वो ऑफलाइन ही होगी। यहाँ पे क्लियर कट लिखा हुआ है देखो, लेकिन फरवरी के बाद जो भी स्कूल व कॉलेज की सभी परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में होंगी। देखो जो फरवरी के बाद जितनी भी परीक्षाएं होनी है वह स्कूल और कॉलेज की सभी परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में होगी और छात्रों को केंद्र में आकर पेपर लिखना होगा। क्लियर कट यहाँ बता दिया गया है कि केंद्र परीक्षा केंद्र में जाकर के आपको पेपर लिखना होगा। कोरोना के मामले अगले महीने से कम होने की संभावना है, ऐसा होने पर राजधानी में भी अगले महीने से स्कूल व कॉलेज खुल सकते हैं। तो राजधानी रायपुर में स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए थे कोरोना की वजह से, अब वहाँ पे भी स्कूल खुल सकते हैं और जितनी भी परीक्षाएं फरवरी के बाद होनी है उन सब के लिए स्पेशल यहाँ पे ये आर्टिकल में बताया गया है कि आप तैयार रहें, प्रिपेयर करते रहें, भाई आपका एग्जाम ऑफलाइन ही होना है, आपको केंद्र में जाके एग्जाम सेंटर में जाकर ही एग्जाम लिखना होगा। अफसरों का कहना है कि जहां कोरोना को लेकर संक्रमण दर कम है वहां स्कूल खुले हैं और 10वीं 12वीं के बच्चों के प्रैक्टिकल लिए जा रहे हैं। आपको पता होगा आपके स्कूल में भी एग्जाम चल रहा है और 10वीं 12वीं का प्रैक्टिकल पेपर हो, हो रहा है, जरूर आप जान रहे होंगे ये है ना, 10 तारीख से हाँ, पेपर का जो है एक नोटिस मैंने यहाँ पे डाला था जो आया था माध्यमिक शिक्षा मंडल से कि 10 से आपका जो है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा, है ना, आपने वो देखा होगा ज़रूर, है ना। तो वो मैंने पहले ही बताया था। और ये पेपर जो है लगातार सभी स्कूल में अलग अलग डेट में ये वेरी कर सकता है, लेकिन परीक्षाएं हो रही है, प्रैक्टिकल एग्जाम हो रहे हैं। अब राजधानी में भी स्थिति सामान्य होने पर स्कूल खुल सकते हैं। पहले कोरोना को, कोरोना को लेकर एक साथ स्कूल बंद होते थे और एक साथ खुलते थे, लेकिन इस बार संक्रमण दर के अनुसार स्कूल बंद किए गए। फरवरी में राज्य के अधिकांश जिलों में स्कूल खुल जाएंगे। 10वीं 12वीं सीजी बोर्ड की परीक्षा 2 मार्च से है, इसकी समय सारणी जारी हो चुकी है और समय सारणी क्या है वो भी मैंने वीडियो बना रखा है, तो अभी तक नहीं देखे होंगे तो हमारे चैनल में जाइएगा, चैनल के जो है वीडियो सेक्शन में जा करके आप देख सकते हैं वो वीडियो, पूरा समय सारणी वहाँ पे है, ठीक है। और आपको वैसे समय सारणी मिल ही गया होगा, है ना, तो आप अपना तैयारी जरूर करते रहें। स्कूल खुलने के बाद परीक्षा के आयोजन में परेशानी नहीं होगी। पिछली बार कोरोना की वजह से 10वीं 12वीं की परीक्षाएं प्रभावित हुई थी, 10वीं की परीक्षा नहीं हुई थी, असाइनमेंट के आधार पर रिजल्ट जारी किए गए थे। इसी तरह 12वीं का पेपर छात्रों ने घर पर लिख कर ही जमा कर दिया था। तो आपको इस धोखे में इस बार बिल्कुल नहीं रहना है, अच्छे से पढ़ाई करते रहना है। गौरतलब है कि राज्य में कई जिलों में स्कूल बंद है और कई जगह खुले हैं, लेकिन कोरोना को लेकर राज्य भर में कॉलेज व विश्वविद्यालय में ऑनलाइन पढ़ाई बंद, ऑफलाइन पढ़ाई जो है बंद है। जनरल प्रमोशन नहीं होगा, यहाँ पे क्लियर कट बता दिया गया। जनरल प्रमोशन के धोखे में इस बार आपको नहीं रहना है, जनरल प्रमोशन नहीं होगा और पेपर देना ही होगा। कक्षा 9वीं 11वीं के छात्रों को इस बार स्कूल आकर पेपर देना होगा। तो 9वीं और 12वीं, 9वीं और 11वीं में जो पढ़ रहे हैं, 10वीं और 12वीं का तो पूरा क्लियर कट आपको समझ आ गया कि बोर्ड एग्जाम होना ही होना है, लेकिन जो 9th और 11th में है वो भी अभी धोखे में ना रहें। 9th और 11th का भी एग्ज़ाम आपका होना ही है, आप ऑल ऑफलाइन पेपर दोगे, ठीक है। तो 9th और 11th वाले बच्चे जो रिलैक्स बैठे हुए हैं, अब अपना तैयारी जो है स्टार्ट कर दो, अच्छे से पढ़ाई करो। और ऑफलाइन परीक्षा के आसार ज़्यादा हैं। 2 साल से 9वीं और 11वीं की परीक्षा, वार्षिक परीक्षा नहीं हो रही है, छात्रों को जनरल प्रमोशन दिया जा रहा है, लेकिन इस बार पेपर होंगे। अधिकारियों का कहना है कि अगस्त से दिसंबर तक स्कूलों में पढ़ाई हुई, करीब 70 से 80% कोर्स खत्म हो चुके हैं, इसलिए परीक्षा आयोजित की जाएगी। और 9वीं 11वीं की परीक्षा जो है अप्रैल में होगी, अप्रैल में ध्यान रखिएगा, अप्रैल में आपका एग्जाम होगा 9वीं 11वीं वाले। तो रिलैक्स होकर के आप अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, है ना, क्योंकि आपको अभी समय है, काफ़ी समय है। आप अभी से भी स्टार्ट करते हैं पढ़ाई करना तो बहुत पर्याप्त समय, आप बहुत अच्छे से पूरा चीज़ों को सीख सकते हो और स्कोर कर सकते हो। और हमारे चैनल के माध्यम से आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाला है, तो चैनल के साथ जुड़ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। और जो भी स्थितियाँ सामान्य हो जाएंगी, यहाँ बताया गया आगे, तब कोरोना को लेकर राजधानी समेत कुछ जिलों में स्कूल बंद हैं, कोरोना के मामले कम होते हैं। इसके बाद भी छोटे बच्चों की कक्षाएं लगने की संभावना जो है यहाँ पर कम है, ये बताया जा रहा है। लेकिन आपका एग्ज़ाम जो होना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी सीजी बोर्ड में पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट हैं सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि 10th और 12th का एग्ज़ाम जो बहुत जल्द होने वाला स्टार्ट, तो तैयारी कर दीजिए, करते रहिए और चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल से आता है और जो भी आपकी स्टडी रिलेटेड जो डाउट होते हैं, जो क्लासेस हम प्रोवाइड कराते हैं वो आप तक पहुंच सके बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और सारे दोस्तों तक, अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर दो, क्योंकि जितने भी छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट हैं सब तक हमारा ये जो है चैनल पहुंच जाना चाहिए, तब सभी को इससे काफ़ी हेल्प मिलने वाला है। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ।